नमस्कार दोस्तों ई-मीडिया वेब एंड एप की इस वीडियो में आप सभी का स्वागत है। हमारे चैनल पे आप सभी का स्वागत है। जैसा कि आप अपनी स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे, आपको एक news portal देखने को मिल रहा है जिसका नाम है मुद्द बहल न्यूज़। दोस्तों, ये मुद्द बहल न्यूज़ जो है, आप देख पा रहे होंगे कि इसमें आपको डिफरेंट तरह का एक व्यू देखने को मिल रहा होगा। जो लैंग्वेज है वो डिफरेंट तरह की देखने को मिल रही होगी। ये मैं आपको बताना चाहूँगा, ये स्पेशली वीडियो बनाने का रीज़न यही है, ये design आपको दिखाने का रीज़न यही है। कई लोगों की हमारे पास रिक्वेस्ट आ रही थी कि क्या आप अलग भाषाओं में भी पोर्टल बनाते हैं, जैसे मलयालम हो गई, बंगाली हो गई, उर्दू हो गई, इस तरह की लैंग्वेजेस में भी आप news portal बनाते हैं। तो दोस्तों वही आपको दिखाने के लिए ये news portal बताया जा रहा है, ये वीडियो बनाया जा रहा है और ये design दिखाया जा रहा है कि ये जो आपको news portal देखने को मिलता है, ये हमारे द्वारा ई-मीडिया वेब एंड एप के के द्वारा उड़ीसा का एक news portal बनाया गया है जो कि ओडिया भाषा में है। आप देख पा रहे होंगे अपनी स्क्रीन पर। वैसे इसमें तीन लैंग्वेजेस में समाचार लगाए जाते हैं, हिंदी, इंग्लिश और ओडिया में। तो दोस्तों आप अपनी स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे इसमें अधिकतर ओडिया भाषा में news portal, क्योंकि ये उड़ीसा का news portal है। तो सबसे पहले आपको इस news portal का ओवरव्यू दिखा देता हूं, देन उसके बाद में इसके कुछ फीचर्स की बात कर लेंगे। अगर इस तरह का किसी भी लैंग्वेज में आप किसी भी मतलब मल्टी लैंग्वेज में आप जिस आप क्षेत्र से हैं और जिस लैंग्वेज में आप news portal बनवाना चाहते हैं, आप हमसे कॉन्टेक्ट कर सकते हैं। ई-मीडिया वेब एंड एप का कॉन्टैक्ट नंबर है seven double nine double nine zero six one zero nine. आप हमें कॉल भी कर सकते हैं और व्हाट्सएप भी कर सकते हैं इसी नंबर पर। जैसा कि आप अपनी स्क्रीन पर आप इसका ओवरव्यू देख रहे हैं, हम टॉप टू बॉटम इसका पहले design देख लेते हैं, उसके बाद में हम इसके फीचर्स की बात करते हैं। चलिए सबसे पहले वापस टॉप पर हम आ जाते हैं। टॉप पर देखते हैं मुद्द बहल न्यूज़ का हमें यहाँ लोगो देखने को मिलता है, बैकग्राउंड में हमें एक न्यूज़ ग्राफिक देखने को मिलता है और एक यहाँ पे हमें एक बैनर देखने को मिलता है जिसमें जो हमारे राजनेता, कुछ क्रिकेटर्स और कुछ सेलिब्रिटीज़ हैं उनके फोटो देखने को मिलते हैं। चूंकि इस पर सभी तरह की कैटेगरीज के समाचार लगाए जाते हैं तो ये इमेजेस दिए हुए हैं। मेन्यू बार के अंदर देखते हैं तो मेन्यू में आपको सभी अलग-अलग कैटेगरी देखने को मिल जाती है, जिसमें city news, district, state, nation, politics, movies, sports, education, religious, crime, health, इस तरह के सभी तरह की कैटेगरीज देखने को मिल जाती है। हर कैटेगरी के अलग-अलग समाचार यहाँ लगाए जाते हैं। नीचे आपको एक ब्रेकिंग न्यूज़ का टिकर देखने को मिल जाता है, स्क्रॉल देखने को मिल जाता है, जहां पे जो भी लेटेस्ट और ब्रेकिंग न्यूज़ है वो यहाँ पर आपको स्क्रॉल करती हुई दिख जाती है। किसी पे भी आप जैसे ही कर्सर ले जाते हैं वो रुक जाती है और हाईलाइट हो जाती है, आप उसे पढ़ सकते हैं। देन उस पर क्लिक करके आप उस समाचार को ओपन करके जान सकते हैं। नीचे आपको लेटेस्ट न्यूज़ का एक सेक्शन मिलता है जिसमें इस तरीके से एक design के रूप में न्यूज़ को अरेंज किया हुआ है। जैसे ही आप किसी के ऊपर भी कर्सर ले जाते हैं तो वो इमेज थोड़ी हाईलाइट हो जाती है। उस इमेज के ऊपर आप क्लिक करके या हेडलाइन पर क्लिक करके आप उस समाचार को पढ़ सकते हैं। नीचे आप आते हैं तो आपको अलग-अलग कैटेगरी मिल जाती है। जैसे आपको एक क्राइम न्यूज़ का सेक्शन मिलता है, जो क्राइम न्यूज़ है आप इस कैटेगरी में आपको यहाँ पर देखने को मिल रही है। और बाकी सारी न्यूज़ को इस तरीके से अरेंज किया हुआ है कि जो नीचे की तरफ लिस्टिंग वाइज के अगर जो टॉप न्यूज़ है जो अभी लगाई गई है, रिसेंट में लगाई गई है, वो सबसे ऊपर, उसके बाद में उसके पीछे वाली।
साइड में आप देख पा रहे हैं, साइड बार में एक ताज़ा समाचार का स्लाइडर आपको देखने को मिलता है। जो भी लेटेस्ट न्यूज़ है यहाँ पे स्लाइड होते हैं, उसके नीचे आपको एक विज्ञापन बॉक्स मिलता है, इसके अंदर आप अपने लोकल लोकल विज्ञापन लगा सकते हैं। उसके नीचे आपको समाचार खोजे का एक सर्च बार मिलता है, यहाँ पे आप समाचार के कुछ टॉपिक सर्च कर सकते हैं। उसके नीचे आपको कैटेगरी का ऑप्शन मिलता है, जितनी कैटेगरी इस पोर्टल पर अवेलेबल है वो यहाँ पे आपको लिस्ट मिल जाती है। किसी भी लिस्ट के ऊपर क्लिक करके आप उस समाचार को ओपन कर सकते हैं। नीचे नए समाचार देखने को मिलते हैं, जो भी ताज़ा समाचार इस पोर्टल पर लगाए गए हैं वो आपको यहाँ पर देखने को मिल रहे हैं। साइड में जितने भी न्यूज़ का जो एक सेक्शन कंप्लीट हो जाता है तो नीचे आपको नेक्स्ट पेज पे जाने के लिए वन टू थ्री की नंबरिंग मिल जाती है, आप नेक्स्ट पेज पर यहाँ से क्लिक करके जा सकते हैं। और अंत में आपको यहाँ पे एक सेक्शन मिलता है जिसका नाम जिसका नाम है यह भी पढ़ें, मतलब रिलेटेड न्यूज़। जब आप समाचार पढ़ते हैं तो इन समाचारों को भी पढ़ें ताकि जो विजिटर, जो वीवर आपके पोर्टल पे समाचार पढ़ने आते हैं वो अन्य समाचार भी पढ़ें और ज़्यादा समय आपके पोर्टल पे दे, जिसका फ़ायदा आपको मिले। फुटर की अब तरफ जाते हैं तो फुटर में देखते हैं साइड में आपको पेज, लेफ्ट हैंड साइड पे आपको पेज दिख जाते हैं, जो पेजेस इसमें ऐड है। लास्ट में कैटेगरी का एक ड्रॉप डाउन सेक्शन दिख जाता है जिसमें सभी कैटेगरी हैं। बीच में संपर्क मतलब कॉन्टैक्ट के सोर्सेस मिल जाते हैं, name, phone number, email address, address, और लास्ट में आपको राइट हैंड साइड में आपको लोगो और आर्चिव मिल जाता है। आर्चिव में दोस्तों जितने मंथ में, जितने ईयर में इमेजेस न्यूज़ लगाई गई हैं वो सभी मंथ वाइज न्यूज़ की लिस्टिंग यहाँ मिल जाती है। किसी पर भी आप क्लिक करके उस मंथ में कितने समाचार लगे गए थे, कौन कौन से समाचार लगे थे वो देख सकते हैं। लास्ट में हमको फिर से एक बार कैटेगरी के इस तरीके से अरेंजमेंट देखने को मिल जाता है और सबसे नीचे हमको कॉपीराइट का सेक्शन मिल जाता है जहां पे आपको कंपनी डिटेल और ई-मीडिया वेब एंड एप का कॉन्टैक्ट डिटेल मिल जाती है। अब किसी भी कैटेगरी को दोस्तों हम ओपन करते हैं,
जो पेज लोड होता है तो पेज लोड होने के बाद दोस्तों आपको जो कैटेगरी से रिलेटेड समाचार हैं वो सभी आपकी स्क्रीन पर आ जाते हैं। किसी भी समाचार को जब ओपन हम करते हैं तो एक बार इसका ओपन होने के बाद भी हम व्यू देख लेते हैं कि हमें क्या दिखाई देता है। जैसे हमने हेडलाइन पे क्लिक किया है तो हमें हेडर, मेन्यू बार, उसके बाद में बोल्ड अक्षरों में हेडलाइन दिखाई देती है। उसके नीचे कितने समय पहले समाचार लगाया गया है और किनके द्वारा यह समाचार लगाया गया है वो हमें यहाँ पर हाईलाइट देखने को मिल जाता है। नीचे जो समाचार की मुख्य इमेज है वो देखने को मिल जाती है। उसके नीचे हमें सोशल मीडिया शेयरिंग के ऑप्शन मिल जाते हैं। सभी सोशल मीडिया के अलग अलग प्लेटफॉर्म पे आप डायरेक्टली समाचार को यहीं से शेयर कर सकते हैं। समाचार को कितने लोगों ने देखा है वो भी व्यूज़ यहाँ पर दिखा रहा है। उसके नीचे समाचार का डिस्क्रिप्शन, नेक्स्ट और प्रीवियस पोस्ट आपको देखने को मिल जाता है। उसके नीचे आपको मोर स्टोरीज, कई और समाचार, ये ब्लैक बॉक्स इसलिए आ रहे हैं क्योंकि इसमें इमेज नहीं लगाए गए हैं। नीचे लीव रिप्लाई का ऑप्शन आ जाता है। अगर आप कोई विजिटर है, आप अपना कमेंट या कोई रिप्लाई भी करना चाहते हैं समाचार के ऊपर, आप यहाँ से कमेंट बॉक्स से कर सकते हैं। लास्ट में आप देख सकते हैं यहाँ भी पढ़े का एक ऑप्शन मिलता है। कोई व्यक्ति आपके पोर्टल पर आता है तो समाचारों को और ज़्यादा पढ़ सकता है, जाकि जिससे ज़्यादा समय वो आपके पोर्टल पर बिताए और एंड में वापस फुटर आ जाता है। समाचार के साइड में देखेंगे तो वही जो होम पेज पर हमें साइड बार देखने को मिल रहा था वही साइड बार हमें यहाँ देखने को मिलता है, ताकि इन फीचर्स का भी आपका जो वीवर रहेंगे वो लाभ ले पाए। ताज़ा समाचार, विज्ञापन का बॉक्स मिलता है, कैटेगरी सर्च बॉक्स मिलता है, नए समाचार पढ़ने को मिलते हैं। तो दोस्तों I hope आपको ये design पसंद आया होगा। अगर इस तरह का design आप भी बनवाना चाहते हैं तो आप ई-मीडिया वेब एंड एप से कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। हमारा कॉन्टैक्ट नंबर है seven double nine double nine zero six one zero nine. मिलते हैं अगले design के साथ में अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।